बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to cook with Rayni's kitchen. आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पाव भाजी बनाने की रेसिपी। तो मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने कुछ वेजीज़ लिए हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं, carrots, tomato, beetroot, green chilli, cabbage, green peas और पोटैटोज़, कॉलीफ्लावर। यही कुछ सब्ज़ियाँ आज मैंने ली हैं पाव भाजी बनाने के लिए। अब यहाँ पर एक प्रेशर कुकर में मैंने ऑयल हीट कर लिया है। यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल हीट कर लीजिए, जो भी यूज़ करते हैं। और इसमें हम सबसे पहले ऐड कर देंगे क्यूमिन यानी ज़ीरा। और ज़ीरे को थोड़ा सा तड़क जाने के बाद मैं इसमें पोटैटोज़ ऐड कर दूँगी, जिसे मैंने एक पोटैटो को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। तो अब इन्हें थोड़ा सा फ्राई हो जाने देंगे और इसके साथ में ही हम कैरेट्स भी ऐड कर देंगे। आपके पास जो भी सब्ज़ियाँ हैं या जो भी सब्ज़ियाँ आप पसंद करते हैं वो इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं कैरेट्स और पोटैटोज़ और ग्रीन चिलीज़ इन तीनों चीज़ों को ऐड कर चुकी हूँ। उसमें थोड़ा सा इन्हें फ्राई हो जाने देंगे और इसके बाद हम इसमें कैबेज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर कैबेज मैंने चॉप किया हुआ लिया है, रफली चॉप कर लिया था मैंने कैबेज को। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ बिल्कुल इजी तरीका शेयर करने वाली हूँ कि पाव भाजी आप किस तरह से बना सकते हैं। अब साथ में ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी बीट रूट और साथ में ही इसके जाएगी इसमें गोभी यानी कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर ऐड कर देने के बाद मैं इसमें ऐड दूँगी टमाटोज़। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटोज़ लिए हैं और इसके साथ में ही मैं इसमें ग्रीन पीस ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने सभी सब्ज़ियाँ इसमें डाल दी हैं और इसके बाद मैं इन सब्ज़ियों को थोड़ा सा स्टर कर दूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा कलरफुल हैं ये वेजीज़ और ये देखिए आप, बहुत ही प्यारा कलर है इनका। तो इसे स्टर करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और पानी ऐड कर दूँगी और इसके बाद मैं इसे कवर कर दूँगी और सब्ज़ियों को अच्छे से गल जाने तक के पकाएंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप, फ्लेम हम ऑफ़ कर रहे हैं और चलिए इसे ओपन करके चेक कर लेते हैं। ये सब्ज़ियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं तो हम इन्हें मैश कर लेंगे एक मैशर की हेल्प से। यहाँ पर सब्ज़ियाँ हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई थी, इसलिए इन्हें मैश करने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई हमें और बहुत ही ज़्यादा इजीली ये सब्ज़ियाँ मैश हो गई। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने ऑयल हीट कर लिया है और ये कुछ हमने वेजीज़ लिए हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, लेमन, और ग्रीन चिली, अनियन और टमाटोज़। तो यहाँ पर सबसे पहले ऑयल में मैं ऐड कर दूँगी अनियन। एक बड़ा अनियन है जिसे मैंने चॉप कर लिया है और इसके साथ में ही मैं इसमें टर्मरिक पाउडर ऐड कर दूँगी एक अच्छे से कलर और टेस्ट के लिए। अब मैं इसमें जिंजर पेस्ट और गार्लिक पेस्ट ऐड कर दूँगी वन वन टीस्पून और इसके साथ में ही चॉप किया हुआ ग्रीन चिली। ग्रीन चिली को मैंने रफली चॉप कर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ग्रीन चिली कम या ज़्यादा रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो से तीन ली हैं। और इसके साथ में ही चार से पाँच मीडियम साइज़ के टमाटोज़ जिन्हें हमने सॉफ्ट कर लिया है डालकर इसमें। और इसके बाद हम इसमें सॉफ्ट सॉल्ट ऐड कर देंगे जब सब्ज़ियाँ हमारी सॉफ्ट हो गई तब। अब हमने इसमें अपने टेस्ट के according red chilli powder add किया है। इसके साथ में ही कैप्सिकम ऐड कर देंगे। कैप्सिकम हमें थोड़ा सा कम सॉफ्ट करना है क्योंकि मुझे थोड़ा कम सॉफ्ट कैप्सिकम ज़्यादा पसंद है, इसलिए यहाँ पर मैंने कैप्सिकम को लास्ट में ऐड किया है और इसके बाद मैं इसे थोड़ा सा मैश कर दूँगी हल्के हाथों से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, अच्छे से मैं इन सब्जियों को भुन जाने दूँगी, जिससे कि जो इनमें रॉ फ्लेवर होंगे वो निकल जाएँ और बिल्कुल अच्छी सी हमारी पाव भाजी यहाँ पर बनकर रेडी हो। तो अब मैश की हुई जो सब्ज़ियाँ हमने प्रेशर कुकर में रखी थी उन्हें भी इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स करके हम पकाएंगे। गाइज़ ये पाव भाजी बहुत ही ज़्यादा इजी है बनाना और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनकर रेडी होती है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं इन सभी सब्जियों को मिक्स कर देने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा पाव भाजी मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसके साथ में ही मैं इसमें लेमन भी स्क्वीज़ करके डाल दूँगी, लेमन जूस, और इससे भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है इसमें, टैंगी सा, और बहुत ही बढ़िया हमारी पाव भाजी बनकर रेडी हो रही है। बहुत ही अच्छी से इसमें से स्मेल आ रही है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें थोड़ा सा बटर भी ऐड कर दूँगी, जिससे कि इसका फ्लेवर और ज़्यादा रिच हो जाए। बटर की बटर किस तरह से आप बना सकते हैं घर पर ही, इसकी रेसिपी मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ, आप प्लीज़ जाकर चेक कीजिएगा। और बहुत ही ज़्यादा इजी है बटर बनाना भी। तो अब ये बिल्कुल रेडी है, मैं इसे फ्रेश कोरिएंडर के साथ गार्निश कर दूँगी। अब यहाँ पर हमने लिए हैं पाव और इन्हें हम चलिए बटर के साथ सेक लेते हैं। तो यहाँ पर एक हीटेड तवे पर मैं बटर डाल रही हूँ और इसके बाद पाव को अच्छे से बटर में सिक जाने दूँगी। और यहाँ पर बटर डालने में आप बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा, जितना ज़्यादा बटर होता है पाव में उतना ही ज़्यादा ये अच्छे लगते हैं। तो आप ज़रूर इसे एक बार मेरे तरीके से ट्राई करके देखिएगा और उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आ रही होगी। और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा कि आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। तो ये देखिए मैं इसे ऑल फोर साइड से इस तरीके से बटर से कोट कर रही हूँ, अच्छे से सिक जाने दूँगी। और पाव भाजी हमारी बिल्कुल रेडी है, जैसा कि आपने देखा। तो अब ये पाव भी हमारे रेडी हैं।
और इधर भाजी भी रेडी है तो इसे हम सर्व कर देते हैं। हम एक प्लेट में निकाल लेंगे भाजी को और ये देखिए कितनी बढ़िया ये हमारी डिश बन कर रेडी हुई है। तो आपको ज़रूर पसंद आई होगी वीडियो, मुझे लगता है। तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना तो बनता है, जिससे कि मेरी वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। गाइज़ मेरी आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।